सर अभी दो तीन दुबारा थोड़ा खड़वा सच्छा, सच को बोलना चारे हैं कश्मीर फाइल्स के बारे में उसके बारे में बात करने वाले, उसका किलाफ बात करने वाले, नए नए 100, 200, इतना ही हुआ, आप इसके उपर क्यों इतना चिंता जनक बात कर रहे हैं उस समय का दो तीन सच्छा ही हम याद करना चाहिए जब इतना जबर्दस्त हिंदूओं के ऊपर इतना हो रहा था और लोग कैसे बाहर निकले वो भी उनको मालूम नहीं था और मैं बोलना नहीं चाहती no difference between mother and daughter husband के सामने wife का you will understand sir can't even utter this here can't even utter this people were threatened you will convert or else you will not be alive ये हुआ उस समय मगर सच्चाई बाहर आने के हर बार कुछ न कुछ आतंका नहीं नहीं that didn't happen that didn't happen denial आज भी denial हो रही है और जब इस film के बारे में कोई honorable member बात कर रहे थे बहुत सारे members उसके ऊपर बात किये even now ये मैं दुख के साथ वरिष्ट कॉंग्रस के नेतागन बहुत बैटे हैं दर खाल कॉंग्रस के official handle से denial का tweets लगाता रहा और ये भी बोले कश्मेरी pundits खुद जा करके चल गए कश्मीर से चल गए कश्मीर से उनके खुद की मरसी से ना की कुछ हुआ denial कॉंग्रस के official handle से और उस handle में से ये भी बोले की अपने आप चले गए और हमारे हमारे पार्टी का belief है कि ये terrorist का कामता कुछ कामता पता नहीं और उकुद वो क्योंकि डेली में उनको कुछ benefits मिल रही है जमीन मिल रही है job मिल रही है reservation उसके लिए वो निकल गए और ये भी बोल रहे हैं कि हमारे belief कॉंग्रस पार्टी के belief separatist का long battle है ये separatist and those who stand for India मतलब भारत के लिए जो लोग है उनके और separatist के खिलाफ वाले बीच में आपस में जगडा है इसके वज़े से उदर दुख हुआ मगर सच्चाई में बोलू सर उस समय National Conference Party असनन मसुदी जी है इदर उनके गाव्मेंट था जी एनके में और उस में partner थे Indian National Congress और दुख से ये भी में कह रहा हूं नाम नहीं ले रही हूं तब की Chief Minister Hinduों को उनके अपने नसीब देख लो बया करके विदेश चले गए ये भी सच्चे जी जम्मो कश्मीर के तब की सरकार की Chief Minister हिंदूओं को उनके नसीब को छोड़ करके देश विदेश चले गए और ये लोग मरे रेप हुआ और उन सब को बाहर बागने का बदनसीबी उनके उपर आया आज भी कॉंग्रस खल के ट्वीट के द्वारा कॉंग्रस उसको डिनाए कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि सेपरेटिस का और देश के किलाव लड़ने वाले सेपरेटिस का और देश के आमने सामने के लड़ाए अगर वो सच है सर मैं उनसे पूछना चाती हूँ अगर वो बात सच है कॉंग्रस के ये बात सच है तो उनसे पूछना चाती हूँ जे अनके का एक सेपरेटिस्ट जो इंडिन एर फोर्स के आफिसर्स को खुले आम उनके बीवी बच्चे के सामने मराया वो एक प्राइम मिनिस्टर उनको बुला करके शेक एंड किया है कॉंग्रेस के प्राइम मिनिस्टर कॉंग्रेस के प्राइम मिनिस्टर उनको बुला करके जो सेपरेटिस है और आज बयान दे रहे हैं कॉंग्रेस कि सेपरेटिस और बारत देश के किलाफ जगड़ा अगर वो सच है तो क्यों आपने वो सेपरेटिस को बुला करके प्रदान मंतरी जी के हाथ शेक करवाया उनको इंवाइट किया क्या सच है आप एक समय बोल रहे हो कि ये नहीं हुआ दूसरा समय आपके चीफ मिनिस्टर बाग गए देश चोड़ करके तीसरा ये नोग बाग बाग करके दिल्ली आकर के शरणार्थी बन गए उनी के अपने देश में फिर कल तक कल सुबे तक कॉंग्रेस का ट्वीट में ये आ रहा है कि सेपरेटिस के किलाव बारत देश के किलाव जगड़ा हो रही है ये सेपरेटिस वर्सिस बारत देश है अगर वो सच है फिर क्यों सेपरेटिस को आपके प्रदान मंतरी जी के पास लेके गए जो हमारे एर्फोर्स के लोग को मरा हैं सर मैं किसी का नाम नहीं ली मगर प्रदान मंत्री जी के पास गए कि नहीं गए कल का ट्वीट सच है कि नहीं सच और और सर मैं ये भी बोलू और ये भी बोलू ये प्रदान ये सुन लिजिए जरूर ये सुनिए ये सेपरेटिस्ट ये सेपरेटिस्ट एक विदेशी टेलिविशन चैनल में ये सेपरेटिस्ट एक विदेशी चैनल में जाकर के कंसीड किया माना कि हां मैं एर्फोर्स के अधिकारी को मराया जे, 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 जे सर मैं आपके अनुमती से ये बात बोल रहे हूं सर ये सब हुआ और आज हम से पूछ रहे हम से पूछ रहे हैं सर अगर ये ट्वीट्स क्यों हुआ कल ट्वीट होनके आपके अफिशिल हैंडल से क्यों हुआ